और भाई लोग क्या हाल चाल तो कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। तो गाइज आज हम गॉड ऑफ हिडन सेक्ट के एक नए एपिसोड के साथ फिर से आ गए हैं। तो जैसे कि हमने पिछले एपिसोड में देखा, सिस्टम ने टैंक से कहा था कि एक सन ऑफ लक आने वाला है जिसे तुम्हें अपना चेला बनाना है। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें घोस्ट सेक्ट का ब्रांच दिखाया जाता है, जहाँ पर उस ब्रांच का हेड एक आदमी से कह रहा होता है, राजा की बात हमें माननी पड़ेगी, इसलिए आप उसे अपने सेक्ट में ज्वाइन कर लीजिए। जहाँ पर हम देखते हैं कि जो प्रिंस होता है उसे राजा ने शिक्षा लेने के लिए मास्टर के पास भेजा होता है, जहाँ पर प्रिंस मास्टर को प्रणाम करता है। तभी मास्टर प्रिंस से कहता है कि लगता है तुम्हें अपने मास्टर के सामने नील डाउन करने की तमीज नहीं है। बेटा एक टीचर फादर की तरह होता है, अपने मास्टर को अच्छे से इज्जत देना सीख ले। यदि कोई डिसेपल ग्रीट करने की रिचुअल को फॉलो नहीं करता, उसे ये सब सीखने में नौ गुना ज्यादा समय लगता है। तभी प्रिंस के बगल में खड़ा हुआ सेनापति कहता है, अबे प्रिंस करते हैं तो ठीक है, मेरे सामने जबरदस्ती नहीं करने का। जहाँ पर यह कहकर सेनापति मास्टर को धमकी दे रहा होता है। तभी प्रिंस सेनापति को रोक देता है और मास्टर को ग्रीट करता है। तभी हम देखते हैं एक सैनिक को जो कि दौड़कर सीधा हेड के पास आता है, जहाँ पर वो सैनिक सेक्ट के हेड से कहता है, एल्डर गुयान टैंक फैमिली की रॉयल डॉटर हंटिंग के लिए गए थे, वह सात दिन हो गए अभी तक नहीं लौटे। मैं आपको बता दूं कि रॉयल डॉटर और कोई नहीं बल्कि लीजिन है। फिर वो सैनिक बोलता है, हम लोगों ने उनके सोल कार्ड को जैसे ही चेक किया वह सभी टूटे मिले। और ये बात सुनकर सेक्ट के हेड बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है और गुस्से में तुरंत ही उस सैनिक को वहीं पर मार देता है। ये देखकर प्रिंस का तो हवा टाइट हो जाता है, जहाँ पर वो अपने मन में कहता है, अबे ये किस टाइप का मास्टर है बे। तभी हेड तुरंत कहता है, तीन दिन के अंदर इस मामले को जल्दी से रफा दफा करो। जिस पर मास्टर कहता है कि हाँ मैं अभी जा रहा हूँ और इस मामले को तुरंत ठीक करूंगा। फिर हमें अगले सीन में दिखाया जाता है कि टैंग मस्त अपने सोफे में बैठकर सो रहा होता है, जहाँ पर सिस्टम उसे बार बार बता रहा होता है कि किस ऑफ लक आ चुका है, जाओ और उसे अपना चेला बनाओ। तभी टैंग नींद में कहता है, मैं कल उसका दिन भर इंतजार कर रहा था लेकिन कोई आया नहीं, मुझे अभी सोने दो यार, परेशान मत करो। तभी हम लिजिन को देखते हैं जो कि स्वॉर्ड प्रैक्टिस कर रही होती है, जहाँ पर हुतियान उससे कहता है, सिस्टर तुमने सिक्स लेवल ब्रेक थ्रू कर लिया। जिस पर लिजिन कहती है, नहीं अभी तक तो नहीं किया, इतना काफी नहीं है। फिर वो दोनों एक साथ प्रैक्टिस करने ही वाले होते हैं कि तभी वहाँ पर घोस्ट सेक्ट के कुछ सिपाही मास्टर के साथ आ जाते हैं। वो सभी सिपाही दोनों लोगों को घेर लेते हैं, जहाँ पर हुतियान और लिजिन उन सभी सिपाहियों से लड़ने लगती है, जहाँ पर वो दोनों मिलकर उन सभी सिपाहियों को मार गिरा देते हैं। जिस पर मास्टर कहते हैं कि सालो तुम सब बेकार हो। तभी हुतियान कहता है, तुम्हारी सेक्ट की बस इतनी ही औकात है। फिर हम देखते हैं कि मास्टर अपने साथ प्रिंस और सेनापति को भी अपने साथ लेकर आया होता है। तभी वो प्रिंस को आदेश देता है, जाओ और उन दोनों से लड़ाई करो। तभी प्रिंस कहता है, मैं तो अभी लो लेवल पर हूँ, मैं भला इनसे फाइट कैसे करूंगा। तभी मास्टर कहता है, अबे तू फाइट करना यार, मैं तुम्हें पीछे से सपोर्ट करूंगा। तभी सेनापति कहता है, मैं जाकर तुम्हारी जगह फाइट कर लेता हूँ। जहाँ पर प्रिंस उसे रोक देता है और कहता है, मैं जा रहा हूँ फाइट करने। फिर हम देखते हैं कि हुतियान और लीजिन प्रिंस के साथ फाइट करने लगते हैं, जहाँ पर वो दोनों प्रिंस के ऊपर बुरी तरीके से भारी पड़ रहे होते हैं और प्रिंस को अच्छा खासा बजा रहे होते हैं। तभी मास्टर धोखे से अटैक करता है और हुतियान और लीजिन को नीचे जमीन पर गिरा देता है। फिर हमें सीन दिखाया जाता है जहाँ पर सिस्टम टैंक को जगाने का कोशिश कर रहा होता है। वो बार बार टैंक से कह रहा होता है, सन ऑफ लक आ चुका है, जाओ जाकर उसे जल्दी से अपना चेला बनाओ। तभी टैंक सिस्टम से परेशान होकर बाहर जाने लगता है, जहाँ पर हम देखते हैं लीजिन और हुतियान को पकड़ लिया गया है। जहाँ पर मास्टर प्रिंस से कह रहा होता है, अरे वाह रे छोरे, तुमने तो बहुत अच्छा काम किया। जहाँ पर हुतियान कहता है, साले हरामी हम पर पीछे से हमला क्यों किया, अगर तेरे बम में दम होता ना तो तू सामने से वार करता। जहाँ पर मास्टर कहता है, अबे छोड़ना। तभी लीजिन कहती है, हम लोग इमॉर्टल सेक्ट से हैं। तभी मास्टर कहता है तो मैं क्या करूं, आने दे तेरे मास्टर को, साले को दौड़ा दौड़ा के मारूंगा। जहाँ पर मास्टर इतना कहने के बाद अपनी तलवार को प्रिंस को दे देता है और हुतियान को मारने को कहता है। तभी हुतियान कहता है, साले हरामी तुम भले ही हमें मार दो, लेकिन हमारे मास्टर तुम लोगों को एक एक को सुअर बना के मारेंगे और इतना मारेंगे कि हगना भी मुश्किल हो जाएगा। तभी हम देखते हैं टैंक सेक्ट के बाहर आ गया होता है, जहाँ पर वो ये सब कर्म कांड देख लेता है। तभी टैंक कहता है, सालों मेरे चेलों को चुपचाप छोड़ दो, नहीं तो सालों इतना मारूंगा इतना मारूंगा पता भी नहीं चलेगा कि तुम मर गए हो। अभी भी तुम लोगों के पास टाइम है, मैं तुम्हें बख्शदान दे सकता है। बेटा तेरी इतनी औकात नहीं है जो तू घोस्ट सेक्ट से पंगा ले। तभी टैंक कहता है, सालों मैं तुमसे डरता वरता नहीं हूँ, लगता है तुम लोगों को मेरे बारे में पता नहीं है, तुम्हारे लिए बेहतर यही होगा कि तुम मेरे डिसेबल्स को चुपचाप छोड़ दो। जहाँ पर मास्टर कहता है, लगता है तुम चाहते हो कि हम तुम्हारे शिष्य को मार दे। जहाँ पर वो प्रिंस से कहता है, जाओ और उन दोनों को मार दो। तभी हुतियान कहता है, अगर तुमने हमें मारा तो गॉड तुम्हें सजा देंगे, और वैसे भी हमारे मास्टर तो यहाँ पर है ही, उनके रहते तुम हमें छू भी नहीं सकते। तभी मास्टर प्रिंस से कहता है, अबे तू इतना टाइम क्यों लगा रहा है, मारना जल्दी से। तभी हम देखते हैं प्रिंस उन दोनों को मारने की बजाय उनकी रस्सी खोल देता है और उन दोनों से कहता है, चलो तुम दोनों अपनी मास्टर की ओर भागो। जहाँ पर वो तीनों टैंक की ओर भगते हुए आने लगते हैं। तभी हम सुनते हैं कि प्रिंस कह रहा होता है, साले मैं इस घोस्ट किंग से तंग आ चुका हूँ। तभी इसी बीच सेनापति प्रिंस से कहता है, प्रिंस आप जाए, सिपाहियों को मैं देखता हूँ। तभी हम देखते हैं जैसे ही वो सभी सिपाही उड़कर टैंक की ओर आने लगते हैं तो टैंक तालाब के अंदर जो सीक्रेट वर्ल्ड होता है उसका डोर ओपन कर देता है, जहाँ पर वो सभी लोग सीक्रेट वर्ल्ड में जाने लगते हैं। हुतियान और लीजन प्रिंस को पकड़ने की कोशिश करते हैं, जहाँ पर वो प्रिंस को पकड़ नहीं पाते। तभी हम देखते हैं कि प्रिंस भी सीक्रेट वर्ल्ड में जाने लगता है, लेकिन प्रिंस उस सीक्रेट वर्ल्ड के जमीन पर तेजी से नीचे गिर रहा होता है, जहाँ पर वो कहता है, ये कैसी दुनिया है भाया। तभी लीजिन और हुतियान टैंक के ड्रैगन फिश पर बैठकर प्रिंस को सक्सेसफुली बचा लेते हैं, जिस पर प्रिंस उन दोनों से पूछता है, जहाँ पर वो दोनों कहते हैं, ये हमारे मास्टर का स्पिरिचुअल पेट है। तभी हम देखते हैं सेनापति भी उस वर्ल्ड में गिर रहे होते हैं, जहाँ पर वो एक साथ मिलकर उन्हें भी बचा लेते हैं। फिर वो सभी उसके बाद वहाँ से बाहर आ जाते हैं। फिर वो सभी जैसे ही बाहर आते हैं, टैंक प्रिंस से कहता है, तुम जियांग हो ना? तभी प्रिंस कहता है, हाँ मास्टर मैं जियांग हूँ, आपको मेरे लाइफ के बारे में कैसे पता? तभी टैंक उससे कहता है, तुम्हारी और मेरी डेस्टिनी एक साथ डिजाइन हुई है, भला मैं अपने डिसाइपल को कैसे नहीं जानूंगा। जिस पर प्रिंस सोचता है, बेटे यही मौका है, अब मैं भी एक इमॉर्टल बन सकता हूँ। तभी जियांग तुरंत ही टैंक के सामने झुक जाता है और टैंक को नील डाउन करने लगता है और ये देखकर सेनापति प्रिंस से कहता है, प्रिंस आप ऐसा नहीं कर सकते। जिस पर जियांग उससे कहता है, मास्टर के ऑर्डर को फॉलो करना ही पड़ता है। तभी जियांग टैंक से कहता है, मास्टर आप मुझे अपने चेले के रूप में स्वीकार कर लीजिए। जिस पर सेनापति फिर से कहता है, प्रिंस ये बात बिल्कुल सही है कि घोस्ट सेक्ट के लोग इन्हें नहीं हरा पाए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप इसका डिसाइपल बन जाएंगे। तभी प्रिंस उससे कहता है, जनरल आप यहाँ से चले जाइए, मुझे अब यही रहना है। तभी प्रिंस टैंक से दोबारा से कहता है, मास्टर मुझे अपना डिसाइपल बना लीजिए। फिर टैंक सोचने लगता है, क्या वो मुझे गुरु दक्षिणा देने के बारे में सोचेगा? तभी हम देखते हैं सिस्टम वहाँ पर अपीयर होता है और टैंक को प्रिंस को अपना चेला बनाने के लिए कॉन्ग्रेचुलेट करता है। फिर सिस्टम कहता है कि इसको बारह घंटे के अंदर टू ड्रैगन स्पिरिट देनी होगी। तभी हम देखते हैं कि टैंग अपने हाथों से प्रिंस को उठाने लगता है, जहाँ पर टैंग के छूते ही ट्रू ड्रैगन स्पिरिट प्रिंस के बॉडी में एक्टिवेट हो जाता है, जिस पर लिजिन प्रिंस से कहती है, ये मास्टर की तरफ़ से तुम्हारे लिए गिफ्ट है। तभी सिस्टम टैंक से कहता है, ट्रू ड्रैगन स्पिरिट एक्टिवेट हो चुका है और तुम्हें रिवार्ड के रूप में ट्रू ड्रैगन बोन दिया जाता है। तभी टैंक सोचता है कि साला इतने दिनों बाद मुझे कुछ अच्छी चीज़ मिली है। तभी सिस्टम तुरंत जवाब देता है, बेटा इसका इस्तेमाल सिर्फ़ रियल ड्रैगन स्पिरिट बॉडी के लोग कर सकते हैं। तो भाई लोग इसी के साथ हमारा ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।